तो ठाकुर साहब, वसुंधरा सुपर Reaper, यानी कि सुपर से भी ऊपर, कुछ अलग ही लग रहा है।
हम्म बिल्कुल बिल्कुल।
क्या कारण है ये सुपर से ऊपर, उसके बारे में थोड़ा सा प्रकाश डालिए।
आ, रवि जी जैसे कि आ, सभी जानते हैं vasundhra krisi yantra Reaper के मामले में पूरे देश भर में पॉइनियर है। हम जिस तरीके के Reaper बनाते हैं या हम जितने सारे वेरिएंट बनाते हैं Reaper के आ, वो बहुत ज़्यादा है और सभी तरीके के Reaper हम बनाते हैं। ये मैं आज आपके चैनल पे ऐसी चीज़ दिखाने वाला हूँ जो हम भी ना ही हमने अपने YouTube channel पे दिखाई है ना हमने कहीं भी, मतलब ये समझ लीजिए हम इसको आपके YouTube channel पे लॉन्च कर रहे हैं।
लॉन्च किया जा रहा है।
लॉन्च करने के साथ साथ में सर मैं आपकी आपके जो किसानों के लिए प्रयास हैं उसके लिए मैं मेरी तरफ से क्या कर सकता हूँ वो मैं आपको बताऊंगा कि मैं ऐसे प्राइस पे ये मशीन देने वाला हूँ कोई भी इसके बारे में सोच भी नहीं सकता।
जी।
मैं प्राइस के बारे में पूरी डिटेल बताऊंगा आपको, पर ये मशीन क्या है पहले मैं आपको ये बताता हूँ और हमने ये दोनों यहाँ पे क्यों रखे हैं।
जी। जी।
सर देखिए, ये एक Reaper कम वीडर है।
अच्छा।
आप देखिए जो इंजन वाला Reaper आप खरीदते हैं, किसान भाई खरीदते हैं, उसकी तकरीबन कीमत डेढ़ लाख रुपए होती है, ठीक है ना।
जी।
फिर एक सात एचपी का सेंटर रोटरी वीडर खरीदते हैं, उसकी कीमत लगभग पचास हज़ार रुपये के आसपास में होती है।
जी।
मतलब क्या होता है कि जब आप मशीन को कम्प्लीटली ये दोनों आइटम को खरीद रहे हैं तो उन दोनों की कीमत होती है दो लाख रुपए, ठीक है ना।
दो लाख रुपए।
अब अगर मैं कहूँ कि मैं ये चीज़ आपको आधे दाम में दे दूंगा, है ना, तो देखिए कैसे होगा, मैं आपको बताऊं।
हम्म।
सबसे बड़ी बात तो ये एक यहाँ पे मैं आपको ये दिखा रहा हूँ, ये पूरा Reaper हो गया है, जिस तरीके का आपका पहले वाला Reaper होता है उसी तरीके का।
बिल्कुल।
चौड़े इसमें टीवीएस के टायर दिए हुए हैं, है ना। इसका जो हैंडल है ना सर, इसमें क्या है, हैंडल की हाइट को आप एडजस्ट अप डाउन यहाँ से कर सकते हैं और ये वाला लीवर दबा के ना आप इस हैंडल को पूरा घुमा के उस तरफ ले जा सकते हैं, उस तरफ ले जा सकते हैं, है ना।
हाँ, उधर भी जा सकता। ठीक।
ये यहाँ पर इसको इसको मशीन को, मशीन का मास्टर क्लच यहाँ पे दिया हुआ है और ये इसके Reaper का क्लच यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है ना। ये इसका एक्सेलेटर लीवर है और ये मैंने अप डाउन करने का आपको बताया वो सिस्टम है।
जी।
यहाँ पर इसका गियर लीवर है, इसमें पहला, दूसरा और रिवर्स गियर है और उसके साथ साथ में हाई लो भी है, ठीक है ना।
बिल्कुल।
ये हाई लो है, उसके बाद में यहाँ पे दूसरा गियर इधर पड़ेगा, उसके बाद पहला और उसके बाद रिवर्स। ये पूरा सिस्टम इसमें यहाँ पे आने वाला है। अब मान लीजिए इसी मशीन का मैं ये Reaper खोल देता हूँ, ठीक है ना, और इस हैंडल को घुमा के इस तरफ ले आता हूँ और ये टायर को हटा देता हूँ, तो ये एक सेंटर रोटरी वीडर बन जाएगा, ठीक है ना।
ठीक। बिल्कुल। ये तैयार हो गई। बहुत अच्छे।
तो दोनों काम आपके एक ही मशीन से हो जाएंगे, ठीक है ना। तो अब दोनों मशीन की कीमत भी आपको नहीं देनी पड़ेगी और आपका काम भी बहुत कम दाम में हो जाएगा।
दोनों काम हो गए।
तो अब मैं बहुत ज़्यादा नहीं बोलते हूँ, मैं आपको प्राइस के बारे में बताता हूँ सर।
निन्यानवे हज़ार रुपये में यह मशीन पूरे देश में कहीं पर भी आपको आपके घर पर पहुंचाकर मिलेगी। उसका जो भी ट्रांसपोर्टेशन है वो भी कंपनी पे करेगी और जो निन्यानवे हज़ार रुपये में ये पूरा सिस्टम आएगा और ये ये पूरा सेंटर रोटरी का ब्लेड आएगा पूरा, टायर भी आएंगे, टायर भी, टायर भी आएंगे, बिल्कुल बिल्कुल।
केवल निन्यानवे में। तो निन्यानवे ये पूरा Reaper का जो आगे का हिस्सा है और ये सेंटर रोटरी भी होगी और ये टायर भी, ये भी इसी में साथ होंगे। भाई वाह।
और ये वेट भी, काउंटर वेट भी साथ में आएगा, है ना, ताकि इसको पीछे से दबाने में ताकत की जरूरत नहीं पड़े।
हाँ जी।
एक और ऑप्शन है सर, आप इधर पे देखिए, इसमें एक इंजन लगा है होंडा जीपी 160।
बिल्कुल बिल्कुल। जी।
दो ऑप्शन है सर, एक होता है नॉर्मल किसी ब्रांड का इंजन, ठीक है ना, और एक होता है होंडा।
हम्म।
अगर आपको हाँ हाँ होंडा टाइप होता है, तो अगर होंडा टाइप इंजन आप लेते हैं तो वही 99 प्राइस है।
एक होंडा होता है और एक होंडा टाइप होता है। हाँ हाँ।
अगर आप होंडा ही इंजन लेने चाहते हैं तो एक दस हज़ार का डिफरेंस है, जो मैं नहीं ले रहा हूँ आपसे, जो मुझे कंपनी को देना पड़ता है, क्योंकि उतना डिफरेंस उस इंजन के प्राइस में है।
हम्म। जी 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 जी।
तो मैं एक लाख नौ हज़ार में आपको होंडा के इंजन के साथ में और होंडा टाइप इंजन के साथ में आपको निन्यानवे हज़ार रुपये में ये आपको मिल जाएगा।
ये इतना सस्ता कैसे है, इसका कारण क्या है?
सर हमारा सोच ये है कि जो रीपर का जो फील्ड है उसमें एक बड़ा रेवोल्यूशन लाना, मतलब जो मोनोपोली चाइनीज़ प्रोडक्ट्स की बनी हुई है उसको कैसे भी थोड़ा सा कम करना, देश का पैसा देश में है, हाँ, देश में मैं सर ज़्यादा खुल के नहीं कह सकता, लोग परेशान हो जाएंगे या मेरे पे ब्लेम करेंगे, इसलिए मेरी जो सोच है उसके तहत मैं काम कर रहा हूँ।
जी जी जी। थोड़ा सा नहीं, बहुत ज्यादा कम करना है, मेहनत करके, कोशिश करके। हम्म।
मैंने आ, ये डिसाइड किया है कि पहली सौ मशीनें मैं ये प्राइस पे दूंगा।
अच्छा।
ये मुझे पड़ती नहीं है ये प्राइस पे, पर मैं पहली सौ मशीनें इस प्राइस पे करूंगा ताकि किसानों तक ये चीज़ें पहुंच सके, वो यूज़ कर सके।
हम्म।
क्योंकि सर हम जब रिटेल, हमारा रिटेल काउंटर भी, हम जब किसान को देखते हैं तो उसको वीडर की भी ज़रूरत है, उसको रीपर की भी ज़रूरत है, पर वो दोनों दोनों चीज़ें नहीं अफोर्ड कर सकता, बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है।
बिल्कुल।
कई लोग आते हैं अरे यार इस पर कुरपा भी लग जाएगा, क्या हो जाएगा। तो ये बहुत दिन से दिमाग में था, ये करना है करना है करना है। हालांकि अभी इसकी प्राइस ज़्यादा है, पर हम ये प्राइस पे दे रहे हैं, पर कोशिश मेरी है कि हम हमेशा इसी प्राइस पे देते रहें। पर सौ मशीनें हमने डिसाइड की हैं जो हम इस प्राइस पे देने वाले हैं।
और वो पहली सौ आप कैसे डिसाइड कर पाएंगे?
सर वो हम आपको, मैंने बोला ना, हम आपके यूट्यूब चैनल पे इसको दिखा रहे हैं, है ना, तो आपका वो चैनल का उनको एक हमको स्क्रीनशॉट देना पड़ेगा, वो हमारे सेल्स वाले का जिसका भी नंबर दिया है उसको देना पड़ेगा।
जी। जी।
वो हमारा सेल्स वाला आपको ये भी बताएगा कि कितनी मशीनें हमने अभी तक बेच दी हैं, आप कौन से नंबर पे हैं, ठीक है ना, और वो आपको आपका स्क्रीनशॉट देखने के बाद में वो हम उसको, हाँ हाँ लागू लागू जी जी।
अच्छा। वो ये जो ये जो पॉलिसी है वो लागू होगी जब आप स्क्रीनशॉट देख लेंगे। तो सर इसमें जो इंजन है वो कितने एचपी का है?
सर अगर होंडा इंजन की बात करें तो होंडा का जीपी 160 इंजन आएगा, ठीक है ना, जीपी 160 इंजन आएगा।
जी।
ये लगभग वन सिक्सटी सीसी का इंजन होता है और लगभग साढ़े पाँच एच का इंजन होता है। और अगर जो होंडा टाइप इंजन हम इसके साथ देने वाले हैं, शायद से वो परफेक्ट कंपनी का हो सकता है या एग्रो सोल्यूशन का हो सकता है या कोई अलग अलग ब्रांड हो सकते हैं, पर वो अच्छी क्वालिटी के रहेंगे। वो 210 सीसी का यानी लगभग साढ़े छः एच के आसपास में, साढ़े छः सात एच के आसपास में वो इंजन रहने वाला है। फ्यूल कंजप्शन की बात करें तो वही लगभग एक लीटर प्रति घंटे का इसका फ्यूल का कंजप्शन रहेगा। ये दोनों पेट्रोल इंजन रहेंगे। और एक चीज़ मैं आपको बहुत इंपॉर्टेंट बता देना चाहता हूँ सर कि ये Reaper कम वीडर तो है ही, है ना, पर आपने दूसरे पेट्रोल वाले जो वीडर्स के वीडियो बहुत सारे देखे होंगे ना, उन पे कुरपा लगता है ना, वो सरी बनाने का लगता है ना, कोई ट्रॉली लगती है, कोई कल्टीवेटर लगता है, कोई वाटर पंप लगता है, कोई, तो वो सारी चीज़ें तो आप वो वीडर में कन्वर्ट करने के बाद उस पर लगा ही सकते हैं, मतलब वो तो आप सब कर ही सकते हैं, पर उसमें Reaper नहीं होता था।
जी। जी। हम्म।
उसमें Reaper होता था पर वो तीन स्टार का होता था और जिसको लगाना बड़ा थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड होता था, वो भी Reaper हमारे पास मिलता है।
हम्म।
किसी को बस एग्जिस्टिंगली अगर सात एच पी का वीडर है तो उस पर लगाने के लिए Reaper भी हमारे पास मिलता है। पर ये एक फोर स्टार का Reaper हो गया और ये कॉम्बो प्रोडक्ट हो गया जो आप आ, साथ में कर सकते हैं।
जी। तो सर आपने जो है ये Reaper कम वीडर,
जी
मैं कहूँ तो इसके पीछे ट्रॉली भी लग सकती है, लेकिन हम आपसे ढुलाई भी कर सकते हैं और भी बहुत सारे काम, हम ईख की जुताई भी कर सकते हैं इससे।
लग सकती है, बिल्कुल लग सकती है, बराबर। सर किसान है, आधी सी चीज़ें तो वो खुद ही कर लेता है। देखिए मैं रिकमेंड नहीं कर सकता कि ट्रॉली लगाओ, क्योंकि ये आ, मतलब लीगल नहीं है कि आप ट्रॉली लगा के कुछ कहीं पे खींचे। आप खेत में कुछ काम करना चाहते हैं तो करें, है ना।
जी।
बाकी किसान है, कुछ भी कर सकते हैं, कल्टीवेटर भी लगा सकते हैं, ट्रॉली भी लगा सकते हैं, सारी चीज़ें उसके पीछे लगा के और उसको काम कर ही सकते हैं, कोई प्रॉब्लम।
तो ये इतना अच्छा सा प्रोडक्ट जो हमारे किसानों के लिए आपने प्रोवाइड कराया, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
हाँ हाँ बिल्कुल। Thank you sir.